एलो फेंड्स वेल्कम तो माई चैनल इंग्लिश विच्छागम नोड़ा फेंड्स आज मैं आपके लिए एक ऐसा जबर्दस्त इंपोर्टेंट टोपिक ले किया हूं जिस पर आपको UGC net में एट लीस्ट दो कोस्टेंज दो जुरूर मिलेंगे यह टोपिक है सम इंपोर्टेंट वर्क्स एंड देर सब्टाइटल मैंने कुछ ऐसे 25 वर्क्स छाटे हैं जिन वर्क्स में के सब्टाइटल भी बहुत ज़्यदा इंपोर्टेंट है और यह कॉश्चन आप पिछले पेपर्स में देख सकते हैं आता ही आता है इसके उपर मैंने वीडियो भी बना रखा है अगर आपको समझना आप महां से देख सकते हैं इसका सब्टाइटल है 12th night का वट यू विल जो की बहुत इंपोर्टेंट है वट यू विल तीसरा परक है Vanity Fair जो की W.M. ठैकरी में लिखा है इसका सब्टाइटल है Indian Novel Without Aero इसके उडिसीनेट में भी कॉश्चन आया हुआ है Task of the Arbor Valley जो की famous Victorian Thomas Hardy ने लिखा है इसका सब्टाइटल है A Pure Woman तो देखिए friends इस सब्टाइटल बहुत ही important works है और मैंने इनमें काफी महिनत करके ऐसे works लुदे हैं जिन पर कोश्चन आते हैं इसी की next हमारा है Frankenstein Frankenstein जो की Mary Sherry ने लिखा हूँ एक Gothic Novel है इसका सब्टाइटल है The Modern Prometheus next हमारा है Castle of Otranto तो Castle of Otranto की Gothic Novel है जिसका सब्टाइटल है एक Gothic Story next मैंने लिखा है वर्क लिया है The Secret Agent यह Joseph Carnard का लिखा हुआ एक ज्यादा famous वर्क नहीं है लेकिन यह भी exam point बूँछे important है कि इसकी सब्टाइटल है बिखुँ simple है A Simple Tale The Importance of Being The Ness Oscar Wilde बहुती famous वर्क है The Importance of Being The Ness और इसका सब्टाइटल पर शांदार है A Tribune Comedy for Serious People बहुती शांदार सब्टाइटल है The Medal John Brayton का लिखा वर्क है It's Attire Against Statisticians यह एक पोईम है The Medal यह एक पोईम है Elastor P.B. Shelley की लिखी हुई एक पोईम है इसका वर्क है The Spirit of Solitude Next Absalom and Agitaphit एक पोईम Walter Scott ने जो पहली नोवल लिखे जी वैवर्ले नोवल उसका था It's 60 years since Middle Mark George Idiot का इसका भी question आया हुए A Study of Provincial Life Sartre Resortus Thomas Carlyle का लिखावा बहुती famous वर्क है इसका जिसका सब्टाइटल है Taylor Reap है The Silent Agreement Ben Johnson का लिखा हुआ रहक है इसके उपर भी question आया हुआ है Epican के तो यह सारे बक्स बहुत important है The Unfortunate Taylor जो कि University Thomas National लिखाता इसका सब्टाइटल है The Life of Jack Wilton Clarency Samuel Richardson ने लिखाता इसका सब्टाइटल है Adventure of a Young Lady Isabella फिर एक पोईम है जो कि John Keats ने लिखी है इसका सब्टाइटल है The Bot of Basil Princess Tennyson की लिखी हुए एक पोईम है जिसका सब्टाइटल है A Madly Kangaroo B.H. Lawrence का लिखा हुआ एक वर्क है जब वो ऑस्टेरिया गहे थे उस टैमने वर्ट के लिखा था इसका सब्टाइटल है Thought Adventures Eucreus फिर से इनिवस्टी भी जोन लिखा हुआ एक सब्टाइटल जिसका वर्क है जिसका सब्टाइटल है The Anatomy of Fit Citizen of the World ये Oliver Goldsmith का लिखा हुआ एक जिस हम कह सकते हैं ऐसे वर्क है जिसका सब्टाइटल है Public Major The Prelude ये Autobiography थी The Growth जिसका सब्टाइटल है Growth of a Poet's Mind ये Autobiography है Prelude Joseph Andrews, Henry Filting इसका सब्टाइटल बहुत बढ़ है The History of the Adventures of Joseph Andrews and of his friend Mr. Abraham Adams The Mayor of Past Reviews, Thomas Hardika लिखा हुआ है जिसका सब्टाइटल है A Man of Character So friends, इस पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है अगर किसी friend को इन वर्क समझने में problem आ रही है तो मैंने सब्टाइट वीडियो बनाया हुए है आप हमको देख सकते हैं और friends, इन सब को आप याद कर लिए यह सब बहुत ही important है और इन से जरूर आपको UGC Net Yes Let की preparation में आपकी help होगी जरूर होगी Friends, best of luck to all of you आपने अपना कीमती समय दिया इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद Friends, अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए, जाउन्लोड कीजिए, जादा से जादा शेयर कीजिए ताकि और ही Friends का बलाव सके आपने अपना कीमती समय दिया इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन शुब हो